स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों निवेश करने के लिए आपके पास कई ऑप्शन होते हैं जहां पर आप निवेश कर सकते हैं। बहुत सारे लोग Mutual Fund स्कीमों की तरफ भी रुख करते हैं जहां पर उन्हें कम रिस्क के साथ अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है, या फिर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल रिस्क लेना नहीं चाहते हैं और वो लोग बैंक एफडी और एलआईसी की तरफ रुख करते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने पैसे पर रिस्क लेकर एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं कम से कम टाइम के अंदर। यहाँ पर उनके पास ऑप्शन बहुत कम होते हैं और रिस्क भी ज़्यादा होता है। ऐसा ही एक ऑप्शन आपको मिलता है डायरेक्ट Stock Market के अंदर, वो भी ऑप्शन के अंदर। वैसे आप Stock Market के अंदर कैश में, फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हैं या फिर करेंसी में, लेकिन अगर आप अग्रेसिव तरीके से अपने पैसे को बढ़ाना चाहते हैं तो बहुत सारे लोग ऑप्शन की तरफ रुख करते हैं। यहाँ पर दोस्तों रिस्क ज़्यादा ज़रूर होता है, लेकिन अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो ऑप्शन के अंदर आपको जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। लेकिन ऑप्शन Trading करते टाइम आपको एक बात ज़रूर जहन में रखनी होती है, वो है ब्रोकरेज की, क्योंकि अगर ब्रोकरेज ज़्यादा होता है तो आप प्रॉफिट नहीं कमा पाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ब्रोकरेज, अगर हम अदर ब्रोकर की बात करें तो आपको करीब बीस रुपये पर लॉट के हिसाब से ब्रोकरेज देना होता है। इसके अलावा और बहुत सारे चार्जेस होते हैं, वो भी आपको देने होते हैं। दोस्तों इसका सोल्यूशन आपको मिलता है m stock बाय मेरे एसेट के अंदर। दोस्तों ऐसा इसलिए कि यहाँ पर आपको कोई भी ब्रोकरेज देना नहीं होता है। अगर हम दोस्तों मेरे एसेट के प्लेटफॉर्म पर जाकर इसके ब्रोकरेज कैलकुलेटर से चेक करें, अदर ब्रोकरेज के साथ अगर ट्वेंटी रुपीज़ पर लॉट का चार्ज आपको देना होता है और आप दिन में दस ट्रेड करते हैं तो एक साल के अंदर m stock बाय मेरे एसेट के साथ आप अड़तालीस हज़ार रुपये तक की ब्रोकरेज बचा सकते हैं। अगर आप और अग्रेसिव तरीके से बीस लॉट पर डे में ट्रेड करते हैं तो आप एक साल के अंदर छियानवे हज़ार रुपये तक का ब्रोकरेज बचा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको ज़ीरो ब्रोकरेज मिलता है, कोई भी प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कोई भी ऑर्डर लिमिट्स नहीं होती है, कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज नहीं है, कोई एनुअल प्लेटफॉर्म चार्ज नहीं है, कोई ब्रोकरेज कमीशन, कोई एक्सपायरी और नो करंट रेट चार्ज यहाँ पर आपको देना होता है। इसके अंदर आप एक बार nine hundred ninety nine rupees पे करते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर सारे प्रोडक्ट पूरी लाइफ तक फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों अगर आप 149 का प्लान चूज़ करते हैं तो यहाँ पर भी ब्रोकरेज ज़ीरो होता है पूरी लाइफ के लिए, Delivery, Mutual Funds और IPO के लिए। लेकिन अगर आप Intraday में फ्यूचर एंड ऑप्शन और करेंसी में ट्रेड करते हैं तो बीस रुपये का चार्ज एप्लीकेबल होता है।
इसके अलावा अगर आप A M C charge nine hundred ninety nine rupees और पे करते हैं तो आपको यहाँ पर पूरी ज़िंदगी तक कोई भी चार्ज एक्स्ट्रा पे नहीं करना होता है। अगर हम दोस्तों यहाँ पर प्रोडक्ट की बात करें तो मेरे एसेट के अंदर आपको मार्जिन की फैसिलिटी मिल जाती है, जिसमें सबसे ब्रोकरेज कम यानी सेवन पॉइंट नाइन नाइन से आप एम टी एफ का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप Stock Market में कैश में Trading करते हैं तो आपको यहाँ पर वन क्लिक में ऑर्डर प्लेसमेंट की सुविधा मिल जाती है।
यहाँ पर आप फंडामेंटल और टेक्निकल चार्ट भी एनालिस कर सकते हैं। आज हम यहाँ पर एक चार्ट भी एनालिस करेंगे। बैंक निफ्टी के अंदर अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो कैसे आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। इसके अलावा फ्यूचर एंड ऑप्शन में भी आप ट्रेड कर सकते हैं। अगर आप करेंसी में ट्रेड करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग Mutual Funds स्कीमों की तरफ एस I P या फिर लमसम निवेश करते हैं। दोस्तों वो लोग भी m stock बाय मेरे एसेट के साथ डीमैट अकाउंट ओपन करा के Mutual Funds में भी निवेश कर सकते हैं। इसके अलावा IPO में अगर आप पैसा लगाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मेरे एसेट के अंदर जब आप लॉगिन करते हैं एक बार डीमैट अकाउंट ओपन करा के, तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी चीज़ देखने के लिए मिलती है। सबसे पहले यहाँ पर आप निफ्टी, सेंसेक्स और बैंक निफ्टी को क्लियरली ट्रैक कर सकते हैं। इसके अलावा ग्लोबल इंडेक्स अगर आप चेक करना चाहते हैं तो वो भी आपको आराम से मिल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट एफ I I और डी I का डेटा अगर आप चेक करना चाहते हैं, कल की पोजीशन क्या थी डी I और एफ I I की, वो आप चेक कर सकते हैं। मंथ की पोजीशन क्या थी और ईयर की पोजीशन क्या थी वो भी आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो डेली के गेनर्स और लूजर्स भी ट्रैक कर सकते हैं, वॉल्यूम के हिसाब से भी और वैल्यू के हिसाब से भी। तो दोस्तों अगर आप ऑप्शन में Trading करते हैं तो दोस्तों ज़्यादातर लोग बैंक निफ्टी में ट्रेड करना पसंद करते हैं ऑप्शन के अंदर। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मेरे एसेट के अंदर आप कैसे चार्ट को ट्रैक कर सकते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों ये चार्ट है बैंक निफ्टी का। यहाँ पर हमने फाइव मिनट्स का चार्ट लगाया है और हमने एक इंडिकेटर लगाया है ई एम ए। यहाँ पर दोस्तों हमने इसकी जो लेंथ रखी है वो फाइव रखी है और इसका कलर हमने ब्लैक किया है। अब इसमें हमें ट्रैक क्या करना है, हमें एक ऐसी कैंडल चेक करनी है जिसने यहाँ पर अपने जो मूविंग एवरेज है, इस मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पर एक कैंडल बनी है और उसके बाद यहाँ पर थोड़ी देर बाद जो कैंडल है वो मूविंग एवरेज से नीचे आई है। आपको क्या करना है कि यहाँ पर ही पोजीशन बनानी है। इससे क्या होगा कि ऑप्शन ट्रेड अगर आप करते हैं तो शॉर्ट टर्म में भी एक यहाँ पर फंड बना सकते हैं। आप देख सकते हैं जब भी दोस्तों मूविंग एवरेज के ऊपर एक कैंडल बनी है तब यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन आपको ज़रूर देखने के लिए मिला है। अगर हम यहाँ पर बात करें थर्टी मिनट्स के चार्ट्स की, तो इसमें भी आप आराम से चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मूविंग एवरेज के ऊपर कैंडल बनी, उसके बाद दोस्तों बेरिश कैंडल बनी और उसके बाद लगातार यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी नीचे बैंक निफ्टी आया, उसके बाद दोस्तों दोबारा से मूविंग एवरेज के ऊपर एक कैंडल बनी और दोबारा से यहाँ पर बैंक निफ्टी नीचे आया। इसी तरह आप देख सकते हैं यहाँ पर भी एक कैंडल बनी मूविंग एवरेज के ऊपर और उसके बाद थोड़ा सा फिर नीचे करेक्शन आया। इसी तरह दोस्तों जब भी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मूविंग एवरेज के ऊपर कैंडल बनती है उसके बाद यहाँ पर आपको एक पोजीशन देखने के लिए मिलती है। आप यहाँ पर पुट ऑप्शन में यहाँ पर ट्रेड करके एक प्रॉफिट बना सकते हैं। आप अपने हिसाब से चार्ट को अच्छे से भी ट्रैक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ऑप्शन के अंदर रिस्क ज़रूर होता है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, ब्रोकरेज, जो कि आप बचा सकते हैं m stock बाय मेरे एसेट के साथ। दोस्तों यहाँ पर हमने m stock बाय मेरे एसेट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा के जीरो ब्रोकरेज के साथ ऑप्शन में Trading कर सकते हैं। मेरे एसेट के साथ अगर हम अकाउंट की बात करें तो तीन करोड़ लोग यहाँ पर Trading कर रहे हैं, 73% एक्टिव क्लाइंट्स हैं और 100 प्लस करोड़ एमटीएफ बुक यहाँ पर आपको मिल जाती है। यानी कि दोस्तों मार्जिन की फैसिलिटी भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.